मैं बहुत अंदर से सैड थी बिग बहुत जर्री में मुझे कुछ कर दिखाना था क्योंकि मेरा सेकंड टम्स था मुझे लाइफ में फिर से एक मुर्दा राकी को जिन्दा राकी दिखाना था और मुझे कुछ करना था लेकिन दिल में मा का मा की बीमारी दर्द था एक तरफ मेरे हस्बंड का वो एक दर्द था इतने दर्द के बाद भी मैं जन्ता के पॉइंट अफ यू सलमान जी और बिग बॉस के पॉइंट अफ यू मैं एज एंटरेंडमेंट, एज एंटरेंटर खरी उत्री मुझे नहीं अजिए पताता है मैं अंदर क्या कर रही हूँ, I didn't know. राहुल माहा जन के साथ उनका महाजन अगर सरनिम निकाल दिया जाय तो ही ज़जजीर हो। लगाने वाला और आज बर्दे बॉई आईए ये जो मेरा बर्दे बॉई हम सारे सवाल करेंगे लेकिन आज मेरे बाई सोनी भाई युनों ने जो मेरा सुख दुख में साथ दिया है मेरा बाई आपके जैसा कोई नहीं है मेरी बहन को जौब चाहिए था उन्होंने अपने प पंकज पंकज अधन ये मेरे दोनों भाई इनों ने टीन भाई यस ये लोग ने मुझे इतना सपोर्ट किया मेरी लाइफ में हर इंसान चाहा मिता बच्चन हो चाहे बड़े-बड़े स्टार हो अब सेंट डाउंस हर किसी की जिंदगी में आते हैं मेरी लाइफ में भी आय सबके लिए हमेशा खड़े रहती हूँ हमेशा खड़े रहती हूँ और धांकियो फॉर मेकिंग में आपके लिए यह भी में लिए बहुत हर जगा संपूर करती है आज मेरा 15 साथ से रिष्टा है अपने सगी बहन से भी ज्यादा वह इपाती है यह कहीं बहुत कर दो आजाए मिली है और मैं भी इसके लिए खड़ा हूँ और भाई नहीं को बागए बहुत है रहा श्यादा गए अपने इस प्लाप आपके लिए ऑन को बागए बहुत है मैं हर साल दुनिया के किसी भी कॉने मेरा भाय का बादे में तो मनाती ही हूं मैं चाहती हूँ कि आपका जो बनाए हुआ ड्रेस जो है वो सल्मान खान मेरे भाई जो गाड ब्रोदर है वो पहने एक दिन तो आप उनके लिए रेडी हैं बनाने के लिए मैं खुद अपने हाथ से उनको गिफ्ट करूँगी सोहिल भाई तो आपके पार्टनर ही हैं पहले अब ही नहीं है बड़ यह दो सूड जो है सोहिल भाई सल्मान जी के लिए आप बनाए है मैं खुद भाई को गिफ्ट करूँगी ठीक है थांक यू